करें लोज़ा है वेली कम तु चैनल मेरा स्कूल आज हम क्लास 12 का चैप्टर 1 स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें एकस्क्टर 1 है डिलेशन & फंक्शन्स में और से बस्क इकद्ट इस एकस्सक्राइज में वह हम सबसे पहले बात करेंगे आए चलते हैं types of relations पर पहले हम बात करेंगी relations किस-किस तरह के हैं इस chapter में सबसे पहला है empty relation काम से ही पता चल रहा है empty relation ऐसा relation जिसमें जो element है वो कि बीच में कोई relation बनी नहीं पा रहा है ठीक है definition पर चलते है a relation are in a set called empty relation if no element of a is related to any element of a जो a से a का relation को कुछ नहीं होगा यहां पर r को दिखाया गया है 5 subset of a to a आए एक्जम्पल से समझते हैं इस एक्जम्पल में देखिए let a be the set of all students of boy school यहां देहान देजिए boy school है ठीक है the relation r in a given by r is it be such that a is sister of p तो क्या यह possible है कि boy school में boy है वह दूसरे boy का sister हो जाए ऐसा possible ही नहीं है तो यह relation क्या कहलाएगा empty relation ठीक है इस तरह के सो भी relation बनेंगे वो empty होगा यानि इसमें कोई universal relation if each element हां ध्यान देजिए each element of a is related to every element of a यानि हर एक element to each element से relate करेगा बिल्कुल opposite है empty relation है एक्जम्पल से समझते हैं Example let a be the set of all students of boy school भही हमने example लिया है boy school the relation r in a given by r is the difference between the heights of a and b is less than the 3 meters अगर a और b दो students हैं तो जहिर सी बात है इनके बीच में height का difference अभी भी अगर हम उनमें देखेंगे 3 meter बहुत ज्यादा height होती है ठीक है इतना difference दो बच्चों के बीच में कभी होई नहीं सकता है अगर हम first class के बच्चा भी ले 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 तो अभी तीन मेंटर का difference हमके बीच में नहीं हो सकता है यह सारी की condition है हर बच्चे के साथ fulfill होगी यह पूरी तरह से a और b से related होगा हम इसे कहते हैं universal relation फिर से मैं नहीं हो सकता है कम ही होगा इसलिए यह universal relation है चलिए बढ़ते हैं next पर reflexive relation reflexive कभ गयल आएगा if a and a belongs to r और a is related to a for every set of a example से समझते हैं ज्याद अच्छे से example में देखिए let t be the set of triangles in a plane with r relation in t given by r is t1 and t2 t1 is congruent to t2 congruent के बारे में तो आप समझते ही होगे जाद कीजिए आपने पिछे classes में पढ़ा आईए पीछे congruent का इसाइन है triangle 1 and triangle 2 congruent होते हैं जब उनकी कुछ properties match करते हैं तो आप यहाँ पर कहा गया है कि reflexive कभ होगा जब set a में a का ही relation यानि किसी element का relation खुद से ही वो relation satisfy हो जाता है जैसे देखिए t1 is congruent to t2 मैंने एक triangle लिया है देखिए और इसी AC के कोपी है यानि यह खुद ही यह हमेशा ही खुद से congruent होगा तो हमेशा satisfy होगा तो कोई भी element जो कुद की बात करेंगे तो reflexive इस case में होई जाएगा कोई भी triangle खुद से हमेशा ही congruent रहता है इसलिए यह statement यहाँ पर satisfy करेगी तो इसको हम बोल सकते है से reflexive relation यानि दोनों ही जगा सेम element को रखने पर अगर relation satisfy होता है कहां पर दोनों जगा ए और बी के जगए हम सेम element को रखते हैं ए ही रखें या बी बी ही रखें या टी वन टी वन ही रखें और relation satisfy हो रहा है तो हम उसको बोलेंगे reflexive relation ठीक है बढ़ते हैं आगे स्पोर्ट symmetric relation आप symmetric कभ कहला आएगा देखें ध्यान से यहां से इप A1 A2 जहां ध्यान देंगे आप A1 A2 तो एलिमेंट है related to are implies that A2 A1 यानि उल्टा हो जाए जिस तरह से A1 A2 से related है उसी तरह से A2 A1 से अगर relate कर जाए तो हम बोल सकते हैं कि symmetric relation है आई एक्जामपल से समझते हैं एक्जामपल में देखें फिर से मैंने वही लिया है कॉंगरेंट वाला T with a set of triangles in a plane with R a relation in T given by R such that T1 and T2 relation क्या है T1 is congruent to T2 ठीक है आप देखें एक जो है दूसरे triangle से congruent है जहां से समझें T1 जो congruent है T2 के ठीक है तो इसका opposite भी सेम होगा क्योंकि अगर मैं चल्ड़ यह ऐसे बात करते हैं अगर यह T1 जो है T2 का भाई है तो already T2 भी T1 का भाई है तो इसी तरह बात होगी तो concurrency में यह दोनों आपस में बिल्कुल वाइस वर्सा हो जाएंगी तो यह बात बिल्कुल प्रूब हो जाएगी कि T1 और T2 दोनों आपस में congruent है चाहे T2 को T1 से कहीं या T1 को T2 से कहीं तो नीचे देखें statement में लिखा गया है T1 T2 related to R implies that T1 is congruent to T2 same T2 is congruent to T1 so the R is symmetric यह आपको समझ में आगया होगा बढ़ते हैं आगे next is transitive transitive relation का होगा जब A1 A2 related है A2 A3 भी उसी तरह से related है तो A1 A3 भी related होने चाहिए इस condition में यह आपको याद होगा छोटी classes में एक associative law आपने पढ़ा होगा तो वही law एक तरह से हैं जैसे A B आपस में related हैं B C आपस में related हैं तो A C भी related होने चाहिए अगर यह condition बंती है तब आप कह सकते हैं कि A relation transitive है आए एक्जांपल से समझते हैं एक्जांपल देखिए यहाँ पर फिर से मैंने वही congruent सी वाला ही लिया है Let T with a set of triangles in a plane with R a relation in T given by R so that T1 and T2 are related T1 is congruent to T2 तो आप देखिए इसके हिसाफ से स्लोजते हैं अगर T1 T2 congruent T1 T2 के congruent है और T2 T3 से congruent है तो यह देखिए T1 T2 से congruent है और इसी तरह से T2 T3 से congruent है तो automatically देखेंगे आप कि T1 T3 भी congruent हो जाएंगे हो गया इस तरह के relation को हम क्या बोलेंगे transitive relation यह भाई वाली example इसमें आप ले सकते हैं जैसे माल लेजिए यहां पर मैं लिखता हूं जैसे A B C A B का भाई है और B C का भाई है relation तब बनता है जब इसमें यह शर्तिय होंगी क्या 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 देखें relation R in a set called equivalence if R is reflexive symmetric and transitive अगर कोई relation reflexive भी है symmetric भी है और transitive भी है तब वह equivalence बनेगा जैसे हमने पीछे example में देखा congruency वाला कोही फोलो उसके examples हो सकते हैं जो equivalence relation हो सकते हैं देखें मैंने आ लिया है since we have checked in the last slides that R is reflexive symmetric and transitive therefore R is equivalence क्यों से R यह वाला यह हमने statement लिया था तो यह equivalence relation है क्योंकि कि किस condition हमने चेक किया यह वाला है हमारा reflexive भी है symmetric भी है और transitive है जब भी आप relation चेक करेंगे अगर यह तीनों condition को लो जाती है तो वह equivalence relation बन जाएगा exercise 1.1 में आपको यही सारे concept मिलेंगी I hope आपको समझ में आए होंगी फिर पिर आपको कही doubt है तो आपको कमेंट बॉक्स में लिख कर बेजें कोशिश करेंगे जल से जल आपको doubts को clear करें में तब तक के लिए धन्यवाद